एक पिता था, उसके एक लड़की थी, बहुत प्यार करता था लड़की से, अपनी प्राणों से ज़्यादा प्यार अपनी बच्ची से करता था, हर पिता करता है, कौन है जो अपने बच्चों को प्यार नहीं करता है, इतना प्यार, माबाप के लिए बच्ची सुन्दर हो य किसे हर एक्षा उसकी पूरी कर देता था बेटी के जुवान पर कोई बात आ नहीं पाती कि पिता उसकी हर मुराद पूरी अरे भगवान से मांगने में तो थोड़ा समय लग जाता था मिलने में लेकिन बेटी नहीं कुछ कह दिया तो पिता सबसे पहले अपने बेटी की एक् बच्ची से मानेवर मिराप से निवेधन है अपने बच्चों से प्यार करो बहुत प्यार करो भूत लाड करो ऑद दुलार करो लेकिन पुलक सागर की एक बात याद रखना कि इतना प्यार मत करना कि उसका भविश खत्रे में पढ़ जाए ध्यान रखे इतना भी लाड़ प्यार मत करो क्योंकि तुम्हारी बेटी को पढ़ो दूसरों के घरों में जाना है एक बात याद रखना कितना भी लाड प्यार कर लेना लेकिन बेटियों की सुभाव पे ध्यान जरूर देना हकीकत में बताओं तो नभे प्रिस्ट सराल ससराल खराब नहीं होती नभे प्रिस्ट हमारी बेटी का सुभाव खराब हुआ करता है ध्यान रखिये आपको विचार करना है इतना लार मत करो कि वो जित्दी हो जाए वो बड़े छोटों का भेदी भूल जाए वो मान मर्यादा ही भूल जाए वो भूल जाए कि मैं भारती नारी हूँ ध्याना रखना सुविदाए दो इतना मत देना कि कल तुम्हारे लिए उसका प्यार दुखदाई बंचाए ध्यान रखे उस पितां ने सेठ ने महत प्यार किया अपनी बच्ची को इतना प्यार, इतना प्यार कि वो लाड लाड में लड़ंका हो गई एक बार ध्यान रखना लड़ंका बहुसे जो खुशियां बाट सकें ऐसी बेटी अपनी बना करके तैयार करो उसने सेथ ने बहुत प्यार किया जिद्धी हो गए कोई कुछ कहता तो हजार जवाब देती जलाहट रखती जुझला के बात करती एक बात याद रखना बेटी ओ यह तुम्हारा जुझलाना यह तुम्हारा गुस्सा होना यह तुम्हारा खीजना माबाप तो बरदास्त कर लेंगे लेकिन ससराल बरदास्त करने वाली नहीं है ध्यान रखना माबाप तो जवाब सुन लेंगे लेकिन जब बिवाह करके ससराल जाओगी तो तुम्हारी कमियों को पीहर में तो बरदास्त किया जा सकता है लेकिन तुम्हारे गलस सुभाव क सस्राल में बर्दास नहीं किया जा सकता है ध्यान रखिए बहुत सम्हल के जीना है अपनी जिन्दगी को इंकारी हो गई लड़की घमंडी हो गई लड़की मा समझाती की देखो तुम्हें करते क्या हो कितनी अकड में जीने लगी है कितना इगो हो गया इसको पड़ जवाब देती है पिताने का बच्ची है ठीक हो जाएगी ना बबाबा बच्ची समझके मत छोड़िये आपका ये प्यार आपकी धील उस बच्ची का जीवन बर्म मैं बबान बिचार करता हूँ आपसे भी बात करता हूँ एकने वेदन करता हूँ बड़ी बिनमर्पा के साथ कि आज बच्ची की हर दिमांड पूरी करके आप थोड़ी देर को तो खुश हो जाओगे लेकिन यह आदत तेरी बच्ची को लग गई तो जिंदगी भर तुम्हें आशु वहाना पड़ेंगे त्याना रखिए लड़की को पालना किसी संत की साधना से कम तपस्या नह बड़ी हो गई पिताने कहा कि अब बड़ी हो गई है जब बड़ी हो जाए तो माबाब को एक ही चिंता रहती है कि मेरी बच्ची का घर वस जाए मेरी बेटी के हाथ पीले हो जाएं तो हम इस जिम्मेदारी से मुक्त हो जाएं साधी करदी पिताने एक अच्छे घर में अाँठ दिन भी नहीं होएे फोन आगया पिता के पास पिता जी इस नदत में नहीं जी सकती हो पिता ने कहा यार आठ दिन में ऐसा क्या हो गया अरे बोले सब बेकार है यदि मुझे जिन्दा देखना चाहते हो इसी बगता जाओ जैसे हो बैसे आके मुझे ले जाए बाप ने कहा यार मैंने तो इतना अच्छा घर देखा था इतना दहेश दिया था सब कुछ दिया था उसके बाद इतनी अच्छी साधी की पूरे नगर में ऐसी साधी कोई नहीं कर सकता है आठ दिन में ये क्या हो बेटी ने कहा मैं फौन रख रही हो जल्दी आओ बापिस मुझे ले चलो यहां से नहीं तो बेटी का मुझे नहीं देख पाओगी लाचार पिता ध्यान रखना लड़की का बाप बनना कोई बच्चों का खेल नहीं हुआ करता मेरे भाई लाचार था वो पिता क्या करता एक तरब तो बच्ची का प्रेम है आठ दिन हुए चला गया ससराल में लड़की की जैसे ही गया किसी ने जैजनेंदर भी नहीं किया किसी ने राम राम भी नहीं की किसी ने इतना भी नहीं किया कि सम्दी जी आईए पढ़ार ये लड़की के ससर अपनी जगे चले गए दामान बाजू से निकल गया देवर ने कुछ नहीं बोला उसने देखा यार आठ दिन की साधी में ये समसानी माहौल है यहां का किसी ने कुछ नहीं बोला घर में गया बेटी के पास कमरे में एक बात याद रखना एक बेटी के गलत बेवहार से तुम्हारी ही ससराल में तुम्हारे माबाप का अपमान हुआ करता है ध्यादा रखे और यदि बेवहार अच्छा रखती तो चार लोग उनके स्वागत में खड़े रहते कहते कि धन्य हो आपने ऐसी पुत्री को जन्म दिया है ध्यादा रखे कोई नहीं बोला उससे गया बेटी की कमरे में बेटी बात क्या इसी बगत चलो पानी मत पीना इस घर का अरे पिताने का ऐसा क्या अभी ले चलो मेरा दम घुट रहा है मैं यहाँ एक पल नहीं रह सकती हो उसने का बेटा रुको मैं तरी सासु से पूछ लेता हूँ बोले क्या पूछना उस डायन से अरे उससे मत पूछो बुडिया से उसकी कारण तो मैं दुखी हूँ इस घर में आठ दिन हुआ नहीं मेरा जीना हराम कर रहा है बोले बेटा रुको एक बार मैं पूछता हूँ गया लड़की की सास के पास बोला बहन जी मैं आया हूँ सास ने का दिख रहा है कोई मुझे चस्मा नहीं लगा है मैं आया हूँ कौन सा बड़ा कमाल कर दिया तुम आए हो तो पिठा ने कहा यार ये के सब योहार है बोले बेट जी मैं अपनी बच्ची को ले जाना चाहता हूँ कल के ले जाने वाले आज ले जाओ इसी बच्त ऐसी लड़की बे दिये तुमने जीना हराम कर रखा इसने आठ बड़े सोके उड़ती है कोई काम नहीं करती है सीरा बना बनाया खाना चाहिए और किसी ने कुछ कह दिया तो एक की चार सुनाया करती है ऐसी लड़की दिये ले जाओ अपना पैसा बापिस ले जाओ अपना दहेज बापिस नहीं चाहिए हमें ऐसी लड़की पिता कसिर जुग गया बेटी की गलती से ध्यान बखना चरमिंदा हुआ बेटी को लिया चला गया बहन जी दस पंदरा दिन मैं भेज दूगा बहने कभी नहीं जिंदगी मत भेजना उसको यहां दरवाजे उसके लिए हमेशा के लिए बंद है पिता समझ गया कि जरूर कुछ गड़बड है बेटी को बिठाया गार में ले गया गर रास्ते में पिता ने पूछा कि बेटी एक बात बता ये माहौल कैसे निर्मित हो गया बोले पिता जी कहां पठक दिया तुमने मुझे ले ले जा करके इससे अच्छा तो कुमारी रह लेती तो बुछा था बोले बेटा एक बात बताओ देखो चिन्ता मत करो मैं हूणा सब सही हो जाएगा ये बात बताओ तुम्हारी ससराल कैसे है बोले देखी रही है गया एक दम नरख ससराल नरख बोले पेटा अचा 1 चेंज बले आँवाध का बोले अननन कैसे उले नंबर बन की चुगणी करनेवाली चुगल उसके जैसी लड़की मैंने जिन्दगी में नहीं देखी तो बेटा एक बात बता तेरा पती कैसा है वोली साक्षात यम्राज है पती यम्राज ससुराप्षा सास डायन देवर आवारा जेख मूर्ग ननन चुगल खोर वोली एक बात और बता दे वेटा तेरे पड़ोसी कैसे हैं बोले LLB लुच्चे लफंगे बदमास अरे पिता ने कहा यार एक आदमी गलत हो शकता है दो गलत हो सकते हैं पूरी ससराल का हर मेंबर गलत है गल ससराल तो छोड़ो पड़ोसी भी गलत है समझदार पिता था ध्यान रखना लड़की के मावाब को बहुत समझदार होन पड़ता है उस पिता ने कहा कि अब गड़वड ससराल नहीं गड़वड मेरी लड़की है एक भी तो अच्छा नहीं है पूरे घर में जो देखो सब इसके खिलाप है जो देखो सब की ये बुराई कर रही है बोले बेटा चिन बोले पिता जी अब मैं कभी नहीं जाओंग बोले मत जाना तेरे बाप का घर है अराम से रहना बेटी अपने हां किसी चीज की कमी नहीं ले गया पीहर में अच्छली तो गई भावी ने देखा अच्छा आ गए देवी जी इसका मतलब है कि अब बिचार बना कि अभी यहीं रहेंगी तो भावी ने का लाचा भी इदर कहा कि भावी अभी ध्यान रखना दो चार आठ दिन को जाओ तो भावी भी इज़त करती है और जब रोज रोज रहने लगो तो भावी भी कहती बहुत हो गई दी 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 जी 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 अब साइड हो जा चलो उट खाना बना चाहला नास्ताला बहुत ऐसो आराम हो गए त इसने कहा यारी भावी का तो नेचर बदल गया जादा लड़की पीहर में रहेगी इज़त खराब हो जाएगी मेरे भाई ध्यान रखना लड़की की सान पीहर से डोली उठना है और ससराल से अर्थी उठना ये लड़की की सान हुआ करती है ये लड़की का जीवन हुआ कर सबसता है भावी का बेघार मंदिर गई एक दिन दो दिन पांच दिन दो महिने हो गए अब तो मंदिर वालों को परेसयानी हो गई पूछने लगे क्यों लेने नहीं आ रहे क्या अब तेल जले तेली का दिल जले मसालची का बाप कहां रह रहे है पड़ोसी का पेट दुखरा है जो भी सहेली मिलती क्यों कहां घुम रहे है जीजा जी नहीं आई क्या अरे उसने का सत्या रासो वो जीजा का ना मुझे सस्राल में रहने दे रहा है ना पियर में रहने दे रहा है साधी में जाए पार्टी में जाए कहीं भी जाए हर कोई पूछे क्यों लेने नहीं आ रहे छोड़ दिया क्या अरे उसने कहा यहां जीना तो और भी महमान पूछे रिस्तेदार पूछे जो देखो वो टौके ससरान नहीं जाती है तीन महीने हो गए जगड़ा चल रहा है क्या कुछ अनवन है क्या अरे उसने कहा मैं तो मर गई वहां से गई हम आसमान से गिरी और खजूर पे ध्यान रखना इस महले वाले नहीं जीने देते हैं ध्यान रखना इनको बड़ी पड़े सानी हो जाती है क्यों नहीं जा रहे अब मंदिरों में एक ही चर्चा फलाने सेट की लड़की ससरान नहीं जा रही है लगता है की छोड़ दिया है लगता है की तलाग की तैयारी है अरे हमें तो मालूम था ये ऐसही है ये कहीं भी रहने वाली इरे उसने कहा ये तो मेरा जीना हराम हो गया तीन महिने मैं पूरे महले ने उपद्रव मचा दिया बोले सेठ जी बलड़की जाती नहीं है क्या अब सेठ क्या बोले सेठ एक दिन उदास वैठी थी जरोखे पर सेठ ने कहा बिटी बड़ी दुखी दिख रही बोले करूं क्या पिता जी मैं ससराल बिलकुल नरक है और यहां साधी के बाद क्या आगई कि मेरी ये जथी मिट्टी में मिल गए जो देखो मुझे शक्की निगाह से देखता है जिससे बात करो जैसे ही बात करो पहला प्रशन होता है जीजा जी कहा है अब जीजा ने तो मेरा जीना हराम कर दिया है इससे अच्छी तुब बढ़ा जी मेरी साधी ही नहीं होना थी ध्यान रखना यदि महला टौकता है समाज टौकती है तो बुरी बात नहीं है ऐसे ही टौका करो किसी का उजड़ा हुआ घर फिर से बस जाएगा ध्यान रखे माजने बाए बहुत दुखी हो गई वो पिता ने पूछा बेटी एक काम करेगी बुले क्या बुले अपने नगर में एक महराज पढ़ा रहे है बड़े पहुचे हुए संत है मैंने तेरी चर्चा उनसे की है क्या बुले महराज बुले पहले सुन ले सांती से उन्होंने मुझे एक मंत्र दिया है यदि इस मंत्र की मैं साधना करूं, मंत्र का जाप करूं, तो छे महिने में सस्राल तरी मुठी में आ जाएगी, मुठी में आ जाएगी बोले, अब लड़की चायती क्या है, इनको सबसे बड़ा दुख्यों है कि कि किसके अंडर मैं मैं रहूं, ये तो ये चायती कि जाती सा मेरा राज हो जाए मैं महरानी बन जाओं सब लोग मेरे सारे पर काम करें इनको राज पाट चाहिए और कुछ नहीं चाहिए ध्यान रखना बहू को चाहिए घर की चावी घर की मालकियत वो किसी की अनुसासन में रहना नहीं चाहती है लोगों को अनुसासन में रखना चाहती पिता ने कहा बिटा 6 महीने में तेरी सस्राल का पूरा बाता वरेंड बदल जाये तो तू सस्राल जाना चाहेगी उष्ट ने का पिता जी क्यों नहीं जाना चाहूंगी अब अकल आगई उसको ठिकाने ज्यादा बहु गड़वर करे ना तो एक आज साल छोड़ दिया करो अपने आप आएगी लोटके वापिस दिया में अब अकल आगई उसको कि क्या करूं बोले हाँ पिताजी जा सकती हूँ मैं बोले सब तरी मुठी में होगा बोले सब होगा बोले हाँ तो बोले मैं जा सकती हूँ पिताजी बोले वो तेरे आगे पीछे घुमेगा साज अरे तेरे पेर चुएगी वो साज पेर चुएगी बोले हाँ अरे ऐसी ससराल तो चाहिए थी मुझे बोले मैं महराज ने क्या का महराज ने ये कहा कि मंत्र पिताजी दे कोई मंत्र मंत्र मुझसे नहीं होगा ये कठिन काम है बोले एक काम कर महराज ने ये कहा है कि मंत्र तो मैं जप लूँगा साधना तू कर ले ना मंत्र तुम जप वो साधना मैं करूँ बोले हाँ तुरंत फैक्ट पड़ेगा तो बोले पिताजी मुझे क्या साधना करना है बोले साधना तुझे इतनी करना है कि छे महीने किसी को जवाब मत देना किसी को भी कुछ भी बोल दे छे महीने जवाब मत देना और छे महीने किसी से अकड़ना मत जुक करके जीना इमानदारी से काम करना बोल तयार है बोले पिता जी तयार हो बस छे महीने ना बोले हाँ उससे जादा तो नहीं बोले नहीं उसके बाद सस्राल मेरी मुट्टी मेरे बोले तुरंट मुट्टी में बोले नहीं हुई तो नहीं हुई तो बेटा अपना घर है बापी से जाना गया तैयार हो गई पिता ले गया असराल में जैसे ही पोँचा समने देखा फिर आ गई ये आपत की जान कोई नहीं बोला इंसे ना ननन ने बोला कि भावी आ गई ना देवर ने बोला भावी आ गई नजेट ने बोला बहु आ गई पती ने का फिर आ गई कल भुई इस घर को बर्माद करने गुसा तो इतना आया उसे लेकिन पिता ने का साधना ध्यान रख कुछ भी मत बोल छे महीं में गई पिता ने छोड़ा सास सास से बोला कि बहन जी रखी इसको बदल गई बोले यह क्या बदलेगी बापिस ले जाओ इसको मैंने मना किया ता ला कि हमारे आमाद भेजना एक मौका एक मौका तो हर किसी को दिया जाता इसको देने का प्रयास करिये सास में का ठीक है गई सुबह उठी आठ बज़े उठती थी छे महीने मुझे छे बज़े उठना है उठी गई सास के पैर पढ़े अरे सास में का यह क्या है यह पैर पढ़ रही मेरे बोले अम्मा जी आशिरवाद दो कि आज का दिन सुकसांती से बीते सुब बीते तुम आशिरवाद दे दो सुकसांती सास कुस हो गई तो फिर तो सांती सांती है बोले अम्मा जी आशिरवाद दो मैं सब को खुशियां बाट सकूँ अम्मा ने कहा यार यह बोल क्या रही है ठेक ठेक बेटा आशिरवाद जा रही थी एक पेर की चोट लगी कांच का गिलास पूड गया ससुर ने कहा अंधी है क्या दिखता रही है तुझे आते ही साथ उमद्रों शुरू हो गए तेरे जब तक नहीं थी बड़ी सांती थी गिलास पूर के रख दिया अब गुसा इतना आया उसने का बुड़े यदि मेरा बाप मंत नहीं जफ़रा होता तो गिलास तेरे सिर्फ पूर्टता लेकिन अब मैं कुछ बोल नहीं सकती हूं मजबूर हूं क्या बोलू पिता का चेहरा याद आया बेटा कुछ जवाब नहीं देना चुप रह गई बोली पिता जी गलती हो गई कल से ध्यान रखोंगी बाप ने कहा यार ये गलती हो गई इसके मूँ से तो गलती सब्द हमें सुनई नहीं है एक कहते थे तो सौ जवाब देती थी हजार जवाब आज कह रही गलती हो गई उसने का बुड़े रुक जाओ च्रह महीने बाद तो जहिए नहीं इस घर से निकाला मैंने तो मेरा नाम नी कौन बोला जहासे की राने नहीं ध्यान 안र विचार करें ऐक बाद ध्यान रखो बस च्रह महीने इसका जवाब तुझे च्रह महीने बाद दूगः मैं ध्यान रखो गई सुवए से नास्ता बना रही चाय बना रही सास के कान में आवाज गई उसने अपनी बेटी से का बेटी देख रसोई में इतने सुवई सुवई कोन गया है कोई बिल्ली इल्ली तो नहीं है नननने कहा बिल्ली नहीं है यह अपनी वाली बिल्ली है तो उले कर क्या रही है बोले नास्ता बना रही है आरे बाप बरे देवर के लिए ठाली परोसे जेट के लिए सब जबस्ता करें पती का ध्यान रखती ननन से प्यार करती सहेली जैसी रहती बस अंदर क्या आग लगी थी ये सब ड्रामा कब तक का है छे महिने का ड्रामा है इतना ब्यवार चेंज सास ने कहा बेटा तु वही वाली है या तेरे पिता जी ने बदल के भेज़ती है तुम जुड़मा तो नहीं थी ओरे नहीं अम्मा जी कैसी बात कर रही हो ये घर मेरा है ये स्वर्व से सुन्दर मेरा घर है मैं इस घर को बसाऊंगी सास ने कहा बेटा तु इतनी चेंज हो जाए कि मा बुडिया रुख जा पांच महिने तो बचे फिर बताऊंगी मैं तुझे इतनी साफ्ट पेर दबाती जैजनेंद करती पिता जी को पिता जी पिता जी कह करके बात करती लोगों के दिलों पे राज करने लगी एक महिने में उसने देखा यार बाबा जी का मंत्र तो बड़ा प्रभावी है उन्होंने तो कहा तो छे महिने लगेंगे यहां तो पूरी सरकार मेरी मुट्टी में आ गई है अब तो अपना राज हो गया है एक दिन सास ने बुलाया बेटा इधरा इधरा देख तू इतनी अच्छी लक्ष्मी आई है मेरे घर में बोले लक्ष्मी मालूम नहीं लक्ष्मी कबरण चंडी दुरुगा बन जाएगी बोले बेटा एक काम कर ए जो चावी है ना असे तो समाथ अरे उसने कहा हो गई आज मेरी जिन्दगी ला अमा जी लाओ अरे ले बेटा ले पती से कहा बेटे से कहा दुकान से लोटो जो भी पैसा आए घर की लक्ष्मी के हाथ में देना अब मैं बूरी हो गई हो अब सब हिसाब किताब यहीं रखेगी अब घर यही दोबी का पैसा भी देगी दूद वाले का पैसा यह देगी सब्जी वाले को पैसा यह देगी जो भी कमाई करके लाओ मेरी बहुरानी के हाथ में रख देना अरे उसने कहा वहाए बाबाजी आज तो बल्ले बल्ले हो गई सब कुछ मिले हाथ में हर चीज का नौकर चाकर का तन खाय तुम देना, पेमेंट तुम करना, कौन सी सबजी बनना है, बहु बताएगी, उसने कहा यार बड़ा मजा, अब ससुर जी क्या करें, दुकान से लोटें, तो लोटते समय क्या करें, वो बहु के लिए कुछ ना कुछ लेकर जरूर आया करते थे, कभी पेडा लेकर आ जाएं कभी आईस्क्रीम लेकर आजाएं आरे उस बहूने का याद कितने मज़े हो गए यहाँ ध्यान रखिए बुजरुगों से मेरा नवेदन है ससूर से मेरा नियदन है सास से मेरा नियदन है जब भी बारा मती से कहीं बाहर जाओ, घूमने जाओ, कहीं भी जाओ, कुछ लेकर आओ या ना आओ, अपनी बहु के लिए एक साड़ी लेकर जरूर आया करो, अपनी बहु के लिए कुछ ना कुछ सामा, इतालियां बहु ने बजाई, क्या सासों ने, बढ़ी होशियान है, बहु ने बजाई, मज़ा आ गया, आज हो गई सासों की धुलाई, लेकिन इस सासों इतनी बेइमान हैं, बाहर जाएंगी, लड़की के लिए लेकर आएंगी, बहु के लिए नहीं लाएंगी, इस चोटी चोटी बाते हैं ध्यान रखना, यदि हर वार ससुर जी घर लोटे, रोज घर लोटो, कुछ ना कुछ बहु को लेकर आओ, तुम बाहर जाओ सासों तो, कुछ ना कुछ लेकर जरूर आओ, और एक नया मंगल सूटर ही लेकर आजाया करो, और पुछ ना मिले, कौन बोला अच्छी सुन्दर सी चप्पल ले आया करो, नहीं, चप्पल मत लाना, बहु का मूड बिगड़ जाए तो, एक मोबाइल ले आया करो, कि मेरी बहु को मोबाइल, ध्यान रखना, इन बातों से कुछ होता नहीं है, लेकिन बहु के मन में ये भावना आती है, कि बाहर घूमने के बाद भी, ममी ने मेरा ख्याल रखा है, आपके प्रेम के संबंद बन जाएंगे, आपकी आत्मीता के संबंद बने जाएंगे, आप चायते हो, ससुरु जी बोलो, कि घर में हमारा कोई इंतजार करे, बैसे तो बुढ़ों का कोई इंतजार नहीं करता है, चायते हो कि कोई इंतजार करे, इंतजार फोकट में नहीं होता मेरे भाई, यदि रोज मीथा लेके आओगे, तो बहु कहेगी, पापा जी नहीं आए, आज लेट हो गए अभी तक नहीं आए वो इंतजार तुम्हारा नहीं कर रही है उलाब जामुन का कर रही है किसी भी वहाने घर में इज़त तो बनाओ मेरे भाई ध्यान रखिये तीर्थों पे जाओ तो बहु को लेकर कुछ ना कुछ आईए आप बताईए आप सोचिये विचार करिये आपके संबन अचे ससुर्जी लोटे बहु के लिए कुछ ना कुछ लेकर आएं धीरे धीरे एक महिने में परिवार तो बदल गया दूसरे महिने में बहु के विचार भी बदल गये सबसके साथ ऐसे रहने लगी ऐसे रहने लगी एक दिन रक्षा वन्नन का तिवहार आया भाई लेने आया भाई ने कहा बेट डीदी राकी का तिवहार घर चलना है तो मालू है बहु क्या बोली मेरी मम्मी से पूछ लो जब पहली बार नजारा क्या था भाड में जाए वो डायन आज क्या कह रही है मेरे पिताजी से पूछ लो मेरी मम्मी से पूछ लो भाई ने कहा जिए तू ड्रामा कर रही है हकीकत का मामला है बोले चुब बैट पूछ के आजा गया अम्मा जी दीदी को ले जाओ अरे बेटा कहा ले जा रहा है बोले रक्षा बंदन है बोले बेटा तेवहार है तो मैं मना नहीं कर सकती लेकिन जब से तिरी बेहन इस घर में आई है सुरगजें सावाता वरन हो गया है वो ना रहेगी तो हमारा मन न लगेगा बो ना रहेगी तो एक दिन काटना मुश्किल है देवर बोला भावी जल्दी लोट कराना ननन्द की आँखों में आसु आ गए ससरो ने कहा बेटी तू मेरी बुढ़ापे की लाठी है जल्दी घर बापिस लोट के आना देखो भाईया राखी बने और दूसरे दिन भेज देना मेरी बेटी को इसके बिना हमारे घर की सोभा बेवाई ने देखा ये बात गई घर पियार जैसे ही पहुची पिता ने पूछा बेटी ससराल कैसी है बोले एकदम स्वर्ग पिता जी अरे बो नरक थी नरे नरक अरक नहीं बिल्कुछ स्वर्ग है और बोले पिता बेटा ये बता तेरा वो राक्षा ससुर पिता जी तुम मेरे ससुर को राक्षा समत बोलो देखो इतने अच्छे हैं कभी तुमारी याद तक नहीं आती है जब तक उनके साथ रहती हो मेरा जीवन बदल गया पिता जी अरे बोले वो डायन सास अरे इतना प्यार तो मम्मी नहीं करती जितना प्यार मुझे मेरी सास किया कर अरे बोले वो आवारा देवार बोले आवारा मत बोलो पिता जी अम मुझे बुरा लग जाएगा बुरा लग जाएगा बोले हाँ लक्षमन की तरह मेरा देवर है दिनवर भावी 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 करते रहता है अरे बोले वो चुगली करने वाली ननन्द चुगली नहीं इतनी सम्मान और इज़त आज मुझे पता चला सस्राल में जाके कि घर में एक छोटी बेहन का होना भी बहुत जरूरी हुआ करता है बिल्कुल बेहन सहेलियों जैसी रहती है बोले पिता बेटा वो तेरा धूर्त मूर्ख जेट अरे बड़े भाई का रोल अदा करता है पिता जी बोले वो राक्ष वो तेरा यमराज पती बोले देखो पिता जी अब बरदास नहीं होगा यमराज यमराज कहोगे भला है बुरा है जैसा भी है मेरा पती मेरा देवता है अरे बोले वो एलेल भी पड़ोसी उनके जैसे पड़ोसी पिता जी दुनिया में ढूनने जाओ तो मिलने वाले नहीं है बाप ने बेटी को चाती से लगा लिया और कहा स्याबास बेटी आज तुने अपने बाप का माथा उचा कर दिया है आज तुने अपने पिता को गरव दिला दिया है आज मैं समझ रहा हूँ कि आज मेरी जिन्दगी का सबसे अच्छा दिन है कि मेरी बेटी का घर स्वर्ग बन गया है बेटियों से निविदन है यदि आप खुश रहोगी न तो पीहर में माभाब भी खुश रहेंगे ध्यान रखिये